Let us now look at the external challenges that may make it difficult for the successful implementation of guidance and counseling programs in school. हम जब एक्सटर्नल चैलेंजेस की बात करते हैं तो वो तमाम सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स की बात करते हैं जो एक बच्चे के इर्द गिर्द कायम होते हैं। हर बच्चा एक मुख्तलिफ सोशो इकोनॉमिक स्टेटस से आता है, बैकग्राउंड्स मुख्तलिफ हैं, पेरेंटेज मुख्तलिफ है और ये बच्चे जब एक क्लास में इकट्ठे होते हैं तो एक ख़ास मैट्रिक्स डेवलप होता है, एक ख़ास माहौल डेवलप होता है। अब ये टीचर की महारत है कि वो इस माहौल का सामना कैसे करती है या करता है या स्टूडेंट्स को प्रॉपरली एजुकेट कैसे करता है। बहरहाल हर तालिब इल्म का ताल्लुक उसके माहौल से जुड़ा हुआ होता है और उसके जिस भी किस्म के रवैये सामने आते हैं उनका ताल्लुक उसकी सोशो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से होता है। जब हम सोशो इकोनॉमिक बैकग्राउंड की बात करते हैं तो उसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि फ़ायदेमंद भी होती हैं और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नुकसानात की तरफ भी जा सकती हैं। जब सोशो इकोनॉमिक पोर्शन का या सोशो इकोनॉमिक बैकग्राउंड का जिक्र होता है तो ये वो ख़ास अवामिल हैं जो मुत्तहिद होकर किसी भी तालिब इल्म की शख्सियत को डेवलप कर सकते हैं, मुस्बत डेवलप भी कर सकते हैं और गलत तरीके से भी उस पर असरअंदाज हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर स्टूडेंट्स के इर्द गिर्द का माहौल कैसा है and what is the popular culture of a present age that directly affects the personality of students. हम आम तौर पर जनरेशन गैप की बात करते हैं। हम ये सोचते हैं और देखते हैं कि जैसे हम हैं हमारे बच्चे हमसे मुख्तलिफ हैं। ऐसा क्यों है? उस एक ही माहौल में पलने बढ़ने वाले बच्चे जो हैं मुख्तलिफ होते हैं और हम अपना तरबियती अमल जितना भी सख्त करते चले जाएं हम बच्चे को उस लेवल पर नहीं ला सकते जिसका हम उसके लिए तयन करते हैं। उसमें बहुत सा अमल दखल उस ख़ास माहौल का है जिसमें बच्चा जाता है। बाहर जब वो स्कूल जाता है जहाँ पर सब क्लास फेलोज़ मौजूद हैं और एक ख़ास माहौल तरतीब दे दिया गया है, और जब वो घर आता है तो उसको माहौल मुख्तलिफ लगता है क्योंकि माँ बाप की तवक्कुआत मुख्तलिफ हैं। तो जो पॉपुलर कल्चर है that also can shape a child's personality and it can be a conflicting situation when the environment outside is different from the environment that the child sees at home. So this conflict sometimes can result in problem behaviors. So popular culture is something that parents may not agree with, identify with, and then they may ask the child to behave otherwise. तो वहाँ पर बाज़ औक़ात मुश्किलात आ सकती हैं। इसके साथ साथ जो ग्लोबलाइजेशन है।
This world has become a global village. हर इंफॉर्मेशन जो है it is just a click away. तो उस इंफॉर्मेशन की वजह से बाज़ औक़ात मुख्तलिफ पर्सनैलिटी पैटर्न्स जो हैं वो डेवलप हो जाते हैं। Students, they resort to certain behaviors because they get influenced by the outside world. Because what they see happening in the outside world, outside their country, they get enamored of it, they get influenced by it, and then they start acting in a specific manner. Now that may be problematic for the teacher, for the parents, because the teacher and the parents have a different age level and they belong to a different generation altogether. So they may find it difficult to adjust with this popular culture or with this phenomenon of globalization. However, मसला तब पेश आता है जब बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन हो जाती है, जहाँ पर स्टूडेंट्स जो हैं वो रिफ्यूज़ करते हैं अपने टीचर्स या पेरेंट्स का कल्चर फॉलो करने में, तो वहाँ पर बाज़ औक़ात रवैयों में मनफी तब्दीली आती है और वहाँ पर sometimes it emerges as a challenge. Challenge ये है कि स्टूडेंट्स को किस तरह हैंडल करना है। इसके साथ साथ बाज़ औक़ात स्टूडेंट्स, फैमिलीज़ जब एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं, व्हेन दे माइग्रेट, तो वहाँ पर भी एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। वो इस तरह कि स्टूडेंट्स जब बच्चे एक ख़ास माहौल से निकल कर एक सोशल कॉन्टेक्स्ट से निकल के दूसरे सोशल कॉन्टेक्स्ट में जाते हैं तो वहाँ का कल्चर मुख्तलिफ है, ज़बान मुख्तलिफ है, वहाँ के का के हालात मुख्तलिफ हैं, वहाँ एडजस्टमेंट में बाज़ औक़ात मुश्किलात पेश आ सकती हैं और वो एक चैलेंज बन सकता है। इन तमाम चीज़ों का की इंफॉर्मेशन होना, इनकी मालूमात रखना स्कूल्स के लिए ज़रूरी है, क्योंकि अगर एक बच्चा किसी मुख्तलिफ़ मुल्क से आया है और क्लासरूम में आ गया है तो उसका एक अपनी शख्सियत होगी और उसकी शख्सियत बाकी बच्चों से इंतहाई मुख्तलिफ़ हो सकती है। तो क्या स्कूल तैयार है उस बच्चे को हैंडल करने के लिए? सबसे बड़ा चैलेंज तो ये है कि हम ज़हनी तौर पर तैयार नहीं होते। हम जब इन इन चैलेंजेस से निपटने के लिए तैयार नहीं होंगे तो वहाँ पर प्रॉब्लम्स मैक्सिमाइज़ हो जाती हैं। So when we are unable to deal with these issues, then problems, they maximize, they not only maximize, they sometimes deteriorate. और उसकी वजह से जो मैल अडेप्टिव बिहेवियर्स हैं वो होते चले जाते हैं। तो एक्सटर्नल चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए जब तक हम तैयार नहीं होंगे तब तक सही गाइडेंस एंड काउंसलिंग स्किल्स का इनेकाद स्कूल में होना नामुमकिन है।